बच्चों, हमने इससे पहले देखा था, बच्चों, इससे पहले हम लोगों ने क्या देखा था? हमने देखा था कि इससे पहले हम लोग पढ़ रहे थे कि population क्या होगी किसी जो रोटेशनल मॉलिक्यूल्स हैं उनकी population क्या होगी, उनकी आबादी क्या होगी, उसके बारे में हमने देखा था। दो इफेक्ट थे जो काम कर रहे थे, एक तो according to Maxwell Boltzmann distribution law हम देख रहे थे और एक हम देख रहे थे डिजनरेसी के अकॉर्डिंग, यानी कि जो संभ्रष्टता है ऊर्जा स्तरों की उसके अकॉर्डिंग। और हमने देखा ये दोनों ही इफेक्ट मैक्सवेल बोल्ट्जमैन का जो आबादी का नियम था जो कि सापेक्षिक आबादी के बारे में बताता है वो और जो डिजनरेसी है दोनों ही एक दूसरे के विपरीत काम कर रहे थे। तो फाइनली अगर हम देखना चाहें कि इन दोनों को मिलाकर क्या इफेक्ट पड़ता है, तो आपके स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि हमने लिख रखा है spectral line intensity जो है वो प्रोपोर्शनल है population के, यानी आबादी के। तो हमने देखा पिछली बार आबादी दो चीजों पे निर्भर कर रही थी और दोनों एक दूसरे के विपरीत दिशा में कार्य कर रहे थे, और इन दोनों को मिलाकर यदि इन दोनों इफेक्ट को हम मिला दें तो हमें कैसा कर्व देखने को मिलता है, वो मिलता है जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। ये देखिए आपकी स्क्रीन पर ये जो कर्व दिखाई दे रहा है, इस तरह का कर्व जो है वो हमें देखने को मिलता है यदि हम उन दोनों प्रभावों को, दोनों इफेक्ट को, मैक्सवेल बोल्ट्जमैन का रिलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन लॉ जो कि एक्सपोनेंशियली डिक्रीज करता है बढ़ती हुई के के मान के साथ, यानी कि जो मैक्सवेल बोल्ट्जमैन डिस्ट्रीब्यूशन लॉ है वो ये कहता है जैसे जैसे जे का मान बढ़ेगा वैसे वैसे चरघातांकी रूप से जो आबादी है घूर्णन करने वाले अणुओं की वो घटेगी। और दूसरा ये कि जैसे जैसे जे का मान बढ़ेगा वैसे वैसे जो संभ्रष्टता है ऊर्जा स्तरों की वो बढ़ेगी और इसलिए आबादी बढ़ेगी। दोनों को अगर मिला दिया जाए तो जो कर्व देखने को मिलेगा वो हमें हमारी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। देखिए आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है 300 केल्विन पे हमें इस तरह का कर्व मिलता है और 1000 केल्विन पे हमें इस तरह का कर्व मिलता है। यानी जैसे जैसे तापमान बढ़ता है वैसे वैसे ये जो कर्व है वो ऊंचाई लेने लग जाता है। और हम एक बात देख रहे हैं कि यहाँ पर पहले तो इंक्रीज है और फिर उसके बाद डिक्रीज है। ये कर्व को अगर हम समझना चाहें तो हम कैसे समझेंगे? हम समझेंगे कि पहले तो जैसे जैसे जे का मान बढ़ रहा है तो वैसे वैसे ये बढ़ रहा है। जैसे इस साइड आप ध्यान दें, मैं हजार केल्विन की बात कर रही हूँ, हजार केल्विन वाला जो कर्व है इस साइड ध्यान दें कि जैसे जैसे जे का मान बढ़ रहा है वैसे वैसे यहाँ तक ये बढ़ रहा है, उसके बाद ये घट रहा है। तो हमें याद है कि हमारे पास दो इफेक्ट थे, एक जो ये कहता कि चरघातांकी रूप से घटेगा और एक जो ये कहता है कि वो जे के साथ बढ़ेगा। यानी जो डीजनरेसी या संभ्रष्टता वाला फैक्टर है वो शुरुआत में जे के इंक्रीजिंग वैल्यूज पर शुरुआत में ज़्यादा प्रभावी है, जिसके कारण कि जो आबादी है अणुओं की वो बढ़ती है। शुरू में जैसे यहाँ पर हम देखें लगभग पाँच तक, जे का मान जब तक पाँच आ रहा है, यहाँ पर अगर आप रफली यहाँ देखना चाहें कि ये जो लाइन है यहाँ पे रफली ये आ, मतलब पाँच तक आ रही है, तो पाँच तक जे के मान पाँच तक तो ये बढ़ रहा है, यानी जो समभ्रष्टता वाला फैक्टर है, जो कारक है, वो हावी है। उसके बाद हम देखते हैं कि ये बढ़ते हुए जे के मान डिक्रीज कर रहा है, जे के मान के साथ डिक्रीज कर रहा है, तो जो चरघातांकी वाला फैक्टर है वो यहाँ पर कार्य कर रहा है। तो इस वाले कर्व में हमने देखा कि दोनों फैक्टर्स को मिला दिया जाए तो ओवरऑल कर्व कैसा आता है population का, तो वो कैसा आता है, वो इस तरह का प्राप्त होता है। देखिए आपकी स्क्रीन पर ये वो इस तरह का प्राप्त होता है। तो ये जो population है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है spectral line intensity के, यानी कि जो आबादी है वो जो है वो समानुपाती होती है, वो समानुपाती होती है, वो सीधे सीधे जुड़ी हुई होती है जो spectral line intensity है या स्पेक्ट्रल लाइन की जो तीव्रता है, जो स्पेक्ट्रल लाइन की जो तीव्रता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है population के। इसका अर्थ क्या हुआ, हमने ये देखा स्पेक्ट्रा में विभिन्न लाइनें होती है, वो ट्रांजिशन के कारण आती है, वो स्थानांतरण के कारण आती है, ठीक है ना। जब भी घूर्णन करते हुए अणु एक ऊर्जा स्तर से दूसरे ऊर्जा स्तर में संक्रमण प्रदर्शित करते हैं, चाहे वो नीचे से ऊपर वाले ऊर्जा स्तर में जाएँ या ऊपर से नीचे आए, दोनों ही केस में हमें एक रेखा दिखाई देती है और विभिन्न रेखाओं के समूह को ही हम स्पेक्ट्रा कहते हैं। तो जो स्पेक्ट्रा है उसमें जो हर एक लाइन की इंटेंसिटी है वो किस बात पर डिपेंड करती है, यानी कोई लाइन एक स्पेक्ट्रा के अंदर कितनी तीव्र होगी वो उसकी population पे डिपेंड करेगी। यानी जितने ज्यादा अणु मौजूद होंगे किसी ऊर्जा स्तर में, वो उनकी वजह से जो लाइन प्राप्त होगी वो उतनी ज्यादा तीव्र होगी। तो spectral line intensity यहाँ पर देखिए, spectral line intensity is directly proportional to population, यानी स्पेक्ट्रल रेखा की जो तीव्रता है वो आबादी के समानुपाती होती है। यानी जितनी ज्यादा population, अगर 100 अणु मौजूद है किसी ऊर्जा स्तर में, तो वो जब ऊर्जा का अवशोषण करेंगे और उच्च ऊर्जा स्तर में संक्रमण प्रदर्शित करेंगे तो उसकी तीव्रता अधिक होगी वनस्पत इसके कि यदि किसी ऊर्जा स्तर में 50, 40 या 10 ही अणु मौजूद हैं और वो ऊर्जा का अवशोषण करके एक ऊर्जा स्तर से दूसरे ऊर्जा स्तर में संक्रमण दिखा रहे हैं, उसकी तुलना में जो 100 जिसकी आबादी ज्यादा है उसकी जो तीव्रता है वो ज्यादा होगी। तो इस वाले कर्व में हमने क्या देखा, इस वाले कर्व में हमने देखा कि जो population है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है spectral line intensity के, और जो population है वो किसके इक्वल है? देखिए ये जो सूत्र है population है, जो आबादी है वो किसके इक्वल है? Population J divided by population J equal to zero, जो इससे पहले हमने सूत्र देखा था ये उसी का एक रूप है। ये बताता है कि सापेक्षिक आबादी क्या है। तो सापेक्षिक आबादी में हमने देखा ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है two J plus one into exponential term minus delta E by K T, यानी कि जो आबादी है अणुओं की, सापेक्षिक आबादी है अणुओं की किन्हीं दो ऊर्जा स्तरों के मध्य, किन्हीं भी दो ऊर्जा स्तरों के मध्य वो किसके समानुपाती है, वो two J plus one exponentially minus delta E by K T के समानुपाती है। और इसके लिए जब हम एक कर्व बनाएँगे तो जो आपकी स्क्रीन पर कर्व दिखाई दे रहा है वो उस तरह का होगा। और अगर आप कहना चाहें कि spectral line intensity या फिर स्पेक्ट्रल रेखा की तीव्रता वो कैसी दिखाई देगी, वो भी इसी कर्व से दिखाई देगी, क्योंकि हम ये कह रहे हैं कि जो सापेक्षिक अणुओं की जो आबादी है वो spectral line intensity के, स्पेक्ट्रल रेखा की तीव्रता के समानुपाती होती है। और उसको हमने J के साथ प्लॉट किया है। यहाँ पर J का मान जैसे जैसे बढ़ रहा है वैसे वैसे पहले तो पहले कर्व में तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये बढ़ता है और उसके बाद जैसे जैसे J का मान बढ़ रहा है वैसे वैसे वो एक्सपोनेंशियल टर्म्स में घटता है, चरघातांकी रूप से जो आबादी है वो घटती है और इसी प्रकार से जो इंटेंसिटी है वो भी घटती है।